Are you suffering from acne? Hello, this is Dr. Anupam और आज हम बात करने वाले हैं अक्ने के बारे में ये क्या होते हैं क्या इनका रीजन है और कैसे हम इनको प्रिवेंट कर सकते हैं तो नॉर्मली क्या होता है हमारी स्किन जो है उसमें बहुत छोटे छोटे पोर्स होते हैं तो जब इन पोर्स में एक्सेस जो डेड़ स्किन है या फिर ओयल है वो अकुमूलेट होना शुरू हो जाती है तो ये पोर्स ब्लॉक हो जाते हैं जिसके वज़े से एकने होते हैं ये एकने हो सकते हैं ब्लाक हेड्स, वाइड्स या फिर पिंपल्स तो यह block क्यों होते हैं, जैसे कि teenagers में या फिर कोई भी hormonal disturbances जब भी होते हैं, हमारी body में जो यह oil glands हैं, वो extra oil produce करना शुरू कर देते हैं, जो कि हमारी pores में accumulate होके उनको block कर देता है, जो कि बाद में acne का form ले लेते हैं, तो इसलिए acne more common है, growing जो older children है या फिर teenagers है, who are approaching puberty, तो उनको जादा common है, तो जो हमारा diet है, वो कैसे effect करता है acne को, इसके बारे में हम बात करेंगे, सबसे पहले तो जब भी हम refined carbohydrates या फिर high sugar foods अपनी diet में लेना शुरू कर देते हैं, तो acne की problem बढ़ जाती है, वो क्यूं? क्योंकि जो refined sugars हैं, high glycemic index वाले foods हैं, या फिर simple sugars ह जो एकदम से body में जाके insulin release कर देती है, उससे की body में insulin spike क्रियेट हो जाता है, जो insulin है, वो क्या करता है, हमारी body में जो भी oil glands है, उनको stimulate करता है to produce more oil, उससे क्या होता है, वो oil पोर्स में एकुमुलेट होना चुरू हो जाता है, और acne cause होता है, तो हमेशा हमें, जो भी simple carbohydrates है, refined sugars है, refined flowers है, मैदा है, ऐसी चीजों को अपनी डाइट में avoid करना है, तो इसकी बजाए हमें क्या लेना है, whole grains, whole grains क्यों लेने है, because they are rich in fiber, उनका glycine में index low होता है, वो blood में जाके एकदम से insulin release नहीं कराते हैं, उसकी वज़े से हमें एकने नहीं होता है, high fiber foods में आता है, whole grains, fruits and vegetables, pulses, nuts, seeds, तो ऐसे foods हमें अपनी डाइट में इंक्लूड करने चाहिए, जो की glycemic index जिनका low हो, तो हमें अपनी डाइट में कुछ ऐसे foods इंक्लूड करने हैं, जो की anti acne diet है, सबसे पहले उसमें आता है, mineral हमारा zinc, zinc भी हमारी insulin resistance जो है, उसको fight करने में help करता है, तो zinc rich foods कौन से है, nuts है, seeds है, cashews, pumpkin seeds, watermelon seeds, sunflower seeds, quinoa, lentils, these things are rich in zinc, तो हमें इसको daily basis पे अपनी डाइट में इंक्लूड करने है, और हमें कुछ ऐसे vitamins अपनी डाइट में इंक्लूड करने हैं, जो की antioxidants हो, जो की free radical damage को कम करते हैं, वो भी acne से fight करने में हमारी help करेंगे, ये vitamins कौन से है, vitamin A, C and E, और ये अपनी में होते हैं, yellow fruits and vegetables में, vitamin E होता है, carrots में, pumpkins में, तो ये हमारी skin की regeneration के लिए बहुत है, अपनी को प्रिवेंट करता है, vitamin E है, वो फिश में है, oils में है, nuts में है, seeds में है, तो वो भी एक बहुत ही potent antioxidant है, and vitamin C that is present in citrus fruits, and broccoli, and cabbage, and guava, amla, oranges, lemons इं सब में, vitamin C बहुत अच्छी मे बहुत है, जो की हमारी overall inflammation को reduce करने में भी help करता है, acne से fight करने में भी help करता है, और हमें अपनी डाइट में healthy fats को include करना है, healthy fats क्या करते हैं, जो हमारी body में bad fats को मुलेट हो गए हैं, उनसे fight करने में help करते हैं, healthy fats are omega 3's, omega 3's किन में होते हैं, fishes में, eggs में, या फिर nuts and seeds में, मैं ब अब हम बात करेंगे कि ऐसी लाइफस्टाइल डिप्स, कैसी स्किन केर रूटीन हमारी होने चाहिए जिससे की एकने हमें मिनिममम एफेक्ट करें सबसे पहले तो हमें अपने बोड़ी की हाईजीन का बहुत ध्यान रखना है अगर हम हाईजीन मेंटेन नहीं करेंगे तो बेक्टीरियल और फंगल इंफेक्शन होने का खतरा जादा रहता है जिससे की एकनिक प्रमोट होते हैं तो हम डेली अपने फेस को या फिर जो भी टो फिर फोरोग लेंजीन बहुत इंपोर्टेंट है से अपने मेकप लगाया और आतफाप ऐसी सो जाओगे जितना मिनिमंम टाइम के लिए आप मेकप अपलाई कर सकते हो उतना ही कम अपलाई करना चाहिए और उसकी क्लींजिंग बहुत ही इंपोर्टेंट है और हमें एकने जादा होने की चांसे हो जाते हैं, तो स्वेटिंग जब भी होती है, उसके बाद आपको स्किन को क्लीन करना बहुत ही important होता है, और हम क्या करेंगे, एकने उनली फेस पे नहीं होते हैं, हमारे शोल्डर पे, बैक्स पे, नेक पे भी होते हैं, तो always avoid tight fitting clothes, tight fitting clothes से हमारी body पे moisture accumulate होना शुरू हो जाता है, जिससे की fungal infections होने का खतरा बढ़ जाता है, तो हमें loose fitting comfortable clothes ही पहनने चाहिए, और एक बहुत important point हमें stress को reduce करना है, जब भी हम stress में होते हैं, हमारी body का, जो hormonal balance है, वो imbalance हो जाता है, जिससे की हमारी body के oil glands हो जादा oil produce करना शुरू कर देते हैं, तो minimize stress और sleep, अपने sleep pattern को, sleep-wake cycle को भी हमें जुरूर ध्यान में रखना है, to maintain a healthy hormonal balance, तो eat healthy, sleep on time, wake up on time, reduce your stress and stay hydrated, stay positive, stay motivated, bye-bye.